हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Knowledge गुरु जी में। स्टे होम स्टे सेफ। तो ये देख सकते हैं आप, स्टे होम स्टे सेफ का मतलब कि आप घर पे रहोगे तो आपके लिए फ़ायदा है। बाहर निकलने पे आपको कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस का ख़तरा रहता है बाहर। तो पहली से बारहवीं तक जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, अभी जो हुए हैं पहली से आगे बारहवीं तक कक्षा में, तो उनके लिए ऑनलाइन पढ़ाई शुरू करने की प्रक्रिया शुरू हो रही है। तो अगर आप पूरी जानकारी चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SCBRIBE कर ले और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि इस चैनल से कोई भी नई वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आपके पास है सबसे पहले पहुंच जाए। तो ये आप देख सकते हैं, पहली से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को ऑनलाइन पढ़ाएंगे अध्यापक। तो ये आपके लिए खुशखबरी है, जो बच्चे अभी कोरोना वायरस की वजह से स्कूल कॉलेज सभी बंद हैं, तो जो बच्चे पहली से बारहवीं तक कक्षा में अभी होंगे उनके लिए क्या है, ऑनलाइन पढ़ाई करने के लिए कुछ प्रोसेस जारी किया गया है। तो हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवर पाल ने बताया कि कोरोना महामारी के चलते सरकारी स्कूलों के पहली से बारहवीं तक के विद्यार्थियों को सामान्य परिस्थितियां होने तक ऑनलाइन पढ़ाने का निर्णय लिया गया है। तो हमारे शिक्षा मंत्री हरियाणा के कंवरपाल गुर्जर जी ने ये फैसला लिया, जो कोरोना महामारी चल रही है इसके चलते जो बच्चे पहली से बारहवीं तक है उनको ऑनलाइन पढ़ाई कराएंगे टीचर। और स्कूल खुलने तक विद्यार्थियों को घर पर ही रहकर अपने अभिभावकों की मदद से फ़ोन एवं व्हाट्सएप के माध्यम से अध्यापकों की सहायता से पढ़ाई करनी होगी। शिक्षा मंत्री ने बताया कि प्रति वर्ष नए शैक्षिक सत्रों का आरंभ एक अप्रैल से शुरू होता है, परंतु इस साल कोरोना वायरस की महामारी के चलते पूरे देश में लॉकडाउन है, जिसके कारण यह सत्र अब तक शुरू नहीं किया जा सका है। और उन्होंने बताया कि राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की पढ़ाई का नुकसान न हो, इसके लिए शिक्षा विभाग द्वारा विभिन्न ई-लनिंग प्लेटफॉर्म बनाए गए हैं। तो उन्होंने ये कहा है कि जो बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं उनकी पढ़ाई का नुकसान न हो, इसके लिए बोर्ड ने ई-लनिंग प्लेटफॉर्म बनाया, तो उस पर आप पढ़ाई कर सकते हैं। और इस बारे में सभी को पहले ही सूचित किया जा चुका है। उन्होंने बताया कि विभाग ने ई-लनिंग की मदद करने के लिए वेबसाइट बनाई है। शिक्षा मंत्री ने बताया कि एजुसेट नेटवर्क पर टेलीकास्ट की जाने वाली ऑडियो वीडियो सामग्री भी इस पोर्टल पर उपलब्ध कराई गई है ताकि विद्यार्थियों को उसका उपयोग कर सकेंगे। उन्होंने बताया कि पढ़ाई के लिए एक सामान्य टाइम टेबल शेड्यूल बनाया गया है जो उक्त वेबसाइट पर उपलब्ध होगा। तो इस पढ़ाई के लिए क्या है, एक शेड्यूल जैसे आपका पीरियड लगता है उस हिसाब से ही कुछ टाइम टेबल बनाएंगे और उस हिसाब से ही आपको पढ़ाई करवाएंगे टीचर। तो ये देख सकते हैं आप, अध्यापक सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर साढ़े बारह बजे तक फ़ोन व्हाट्सएप के माध्यम से पढ़ाएंगे पाठ। तो अध्यापक आपको क्या है, साढ़े नौ बजे से शुरुआत होगी और साढ़े बारह तक यानी तीन घंटे का टाइम आपको मिलेगा पढ़ाई करने के लिए, तो आप उसमें पढ़ाई कर सकते हैं। शिक्षा मंत्री ने बताया कि अध्यापक प्रतिदिन सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक विद्यार्थियों को फ़ोन एवं व्हाट्सएप के माध्यम से पढ़ाएंगे और इस प्रकार विद्यार्थी घर पर रहकर अपने माता पिता और बड़ों की मदद से अध्ययन करेंगे। इससे विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई में निरंतरता बनाए रखने में मदद मिलेगी। और उन्होंने जानकारी दी कि उक्त वेबसाइट में शिक्षा विभाग के विभिन्न अन्य पहल जैसे दीक्षा और चौक लिस्ट के लिंक भी होंगे, चाक लिस्ट। यही नहीं, विद्यार्थियों के लर्निंग के परीक्षण के लिए वेबसाइट पर ऑब्जेक्टिव टाइप कनेक्टिंग बैंक भी जोड़ा जा रहा है। तो ये देख सकते हैं, जो बच्चे सरकारी स्कूल में पहली से बारहवीं तक की, की पढ़ाई करते हैं उनके लिए ये जो है ख़ास तौर पर ऑनलाइन पढ़ाने का तरीका अपनाया गया है शिक्षा मंत्री द्वारा। तो ये आप पढ़ाई करो और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई पे ध्यान दो और बाहर की बातों पे ध्यान न दो। अगर ये वीडियो थी जो मैंने आपके साथ शेयर की है, तो वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।